दोस्तों, क्या आपका mobile hang करता है, लैग करता है? जब भी आप आपके मोबाइल से मोबाइल डेटा को ऑन करते हैं तो आपका phone एक दो मिनट के लिए काम करना बंद कर देता है। अगर आप इस तरह का problem फेस कर रहे हैं तो आज के इस वीडियो में आपको कुछ सात टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा, जिसको आप फॉलो करके आपके Android मोबाइल को आप स्मूथली रन करवा सकते हैं और आपको आगे जाके कोई भी hang, कोई भी लैग देखने को नहीं मिलेगा। और अगर आप इस तरह का problem फेस नहीं भी करते हैं तो भी आप इस वीडियो को जरूर अंत तक देखते रहे, कैसे आप ऑर्गेनाइज तरह से आपके मोबाइल को यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है विधान, आप देख रहे हैं B Inside, let's start. तो दोस्तों, सबसे पहला बात कि ये मत सोचिए कि मैं आप लोगों को ज्ञान दे रहा हूँ, मैं जस्ट आप लोगों को हेल्प करना चाहता हूँ। और जो पॉइंट्स के बारे में मैं बताऊंगा उसमें से हो सकता है कि कुछ कुछ पॉइंट्स के बारे में आप लोगों को पहले से पता हो, बट बाकी सारे लोगों को पता नहीं होगा, उस हिसाब से इस वीडियो को बनाया जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपका phone hang होना या फिर लैग होने का एक सबसे बड़ा रीज़न है इंटरनल स्टोरेज। आपका phone का अगर इंटरनल स्टोरेज 90%, 95% फुल हो जाता है तो उसके बाद आपका phone बहुत ज़्यादा hang होना या फिर लैग होना शुरू हो जाता है। तो आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान देना है कि आपका phone का जो इंटरनल स्टोरेज है, जो भी आपका है, थर्टी टू जी बी हो, सिक्सटी फोर जी बी हो या फिर वन ट्वेंटी एट जी बी या फिर जो भी हो, वो आपको हमेशा थर्टी से लेकर फोर्टी परसेंट आपको खाली रखना है। जी हाँ दोस्तों, थर्टी टू फोर्टी परसेंट आपको खाली रखना है। अगर आपके phone में सिक्सटी फोर जी बी इंटरनल है तो आपको पंद्रह बीस जी बी आपको खाली रखना है। अगर आपके phone में बहुत सारा इमेजेस है, वीडियोस है, तो आप उसको बैकअप लेके रख सकते हैं। गूगल की तरफ से फोटोज एप्लीकेशन आता है जिसके अंदर आप बहुत ही इजीली बैकअप ले सकते हैं, वहां पे आप बैकअप लीजिए, फ्यूचर में आप उसको बहुत ही इजीली यूज भी कर पाएंगे। इसके अलावा आप चाहे तो मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं, उसके अंदर आप फाइल को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका अगर लैपटॉप कंप्यूटर है तो आप वहां पर ट्रांसफर कर लीजिए। जितना ज़्यादा आप खाली रख पाएंगे उतना phone आपका स्मूथली चलेगा और आपको कोई भी hang या फिर लैग देखने को नहीं मिलेगा। और जब भी आप कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो उसका एक फाइल्स क्रिएट होता है इंटरनल स्टोरेज के अंदर, और बाद में उस एप्लीकेशन को अगर आप अनइंस्टॉल कर भी देते हैं तो वो फाइल डिलीट नहीं होता है। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान देना है कि आपके phone के अंदर जो अननेसेसरी फाइल्स है उसको आपको डिलीट करना है। इस चीज़ को अगर आप चाहे तो फाइल्स मैनेजर के अंदर जाके डिलीट कर सकते हैं, लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान से कीजिएगा और उसके अंदर क्या है वो आप अच्छे से देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारा ऐसा भी फाइल्स हो सकता है जो इंपॉर्टेंट हो और वो डिलीट हो जाए। तो इस चीज़ को ध्यान दे के आप डिलीट कर सकते हैं तो आपका इंटरनल मेमोरी और भी ज़्यादा खाली हो जाएगा। चलिए दोस्तों, अगले पॉइंट्स के बारे में बात करते हैं। आपके phone में बहुत सारा ऐसा एप्लीकेशन रहता है जो आपके phone में इंस्टॉल तो होता है लेकिन आप उसको यूज़ नहीं करते। तो आपको इस चीज़ को समझना है कि कौन-कौन सा एप्लीकेशन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन-कौन सा एप्लीकेशन आप महीने में या हफ्ते में या फिर पंद्रह दिन में एक बार यूज़ करते हैं। तो जो आप महीने में, पंद्रह दिन में, एक हफ्ते में एक बार यूज़ करते हैं उसको आपको अनइंस्टॉल करना है। इसके अलावा जब भी आप कोई नया मोबाइल खरीदते हैं तो उसके अंदर आपको इनबिल्ट बहुत सारा एप्लीकेशन आपको दे दिया जाता है और हम लोग उसको नहीं देखते हैं और उसको अनइंस्टॉल भी नहीं करते। तो उन सारे एप्लीकेशन जो ज़रूरत आपको नहीं है वो आपको अनइंस्टॉल कर देना है और जितना हो सके कम एप्लीकेशन आपको यूज़ करना है। अगर आपको कभी-कभार ज़रूरत पड़ता है किसी भी एप्लीकेशन का तो आप बाद में इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसा कि आप मान लीजिए कि आप रेलवे का कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और आप ट्रेन में ट्रेवल करते हैं महीने में, दो महीने में एक बार, और उस एप्लीकेशन आपके मोबाइल पर पड़ा हुआ है तो उस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। जब भी आपका ज़रूरत होगा तो आप उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। आपका थोड़ा सा जो डेटा है वो आपका कंज्यूम होगा, लेकिन आपका phone का जो स्टोरेज है वो आपका कम हो जाएगा और आपका phone बहुत ही स्मूथली रन कर पाएगा।
तो आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान देना है कि जितना हो सके आपको कम से कम एप्लीकेशन आपके phone में रखना है। और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ कि नॉर्मल जो Facebook एप्लीकेशन आता है वो हमारे phone का सबसे बड़ा दुश्मन है। अगर आपका phone लैग करता है, hang करता है, तो इस एप्लीकेशन को आप डिलीट कर दीजिए, आपका आधा problem वहीं पे सॉल्व हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, Facebook और मैसेंजर बहुत सारा रैम आपका कंज्यूम करके रखता है, जिसके कारण आपका phone हमेशा लैग करता है, hang करता है। आप चाहे तो Facebook लाइट एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं, आप क्रोम से जाके आप Facebook को डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो आपका phone बहुत ज़्यादा hang होगा और बहुत ज़्यादा लैग डेफिनेटली होगा। सो, जितना कम ऐप्स उतना ज़्यादा आपका phone स्मूथ। दोस्तों मैं बहुत सारे यूज़र को देखता हूँ जब भी कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो हमेशा उस एप्लीकेशन से वापस आने के लिए होम की का यूज़ करते हैं। और इसके अलावा भी बहुत सारा जो रिसेंट एप्लीकेशन रहता है उसका जो लिस्ट है वो बहुत बड़ा हो जाता है और उसको क्लोज नहीं करते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है। जब भी आप कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और उसका काम हो जाता है तो उसके बाद उस एप्लीकेशन को हमेशा क्लोज करना है। रिसेंट जो मेनू रहता है उसके अंदर बहुत सारा आपका एप्लीकेशन पड़ा हुआ रहता है तो उसको भी हमेशा आपको क्लोज करना है। कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करने के बाद अगर आप होम बटन से उसको बैक करते हैं तो वो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करता है और आपका रैम को कंज्यूम करता है, और जितना ज़्यादा आपका रैम पे ऊपर लोड पड़ेगा उतना ज़्यादा आपका phone hang करेगा। तो इसलिए हमेशा आपको ये चीज़ को ध्यान देना है और रिसेंट एप्लीकेशन को क्लोज करना है और जो भी एप्लीकेशन आप यूज़ करते हैं उसको हमेशा क्लोज कर देना है। और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप गेम खेलना पसंद करते हैं आपके मोबाइल पे तो आपके phone में जो भी रैम है उसके अकॉर्डिंग आपका गेम होना चाहिए। अगर आपके phone में दो जी बी रैम हो या फिर तीन जी बी, चार जी बी, छः जी बी या फिर जितना भी ज़्यादा हो उसके अनुसार आपको गेम इंस्टॉल करना है। अगर आप मान लीजिए आपके phone में दो जी बी रैम है और आप पबजी इंस्टॉल कर रहे हैं जो कि उस रैम पे खेलना पॉसिबल नहीं है, तो आपका phone डेफिनेटली hang करेगा, आपके phone के प्रोसेसर के ऊपर ज़्यादा लोड पड़ेगा और बाकी सारा जो एप्लीकेशन phone में यूज़ होता है उसके ऊपर वो इंपैक्ट करेगा और आपका phone बहुत ज़्यादा hang होना शुरू हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान देना है कि आपके phone में अगर रैम कम है तो आपको हेवी एप्लीकेशन यूज़ नहीं करना है, आपको कम से कम जो मेमोरी वाला एप्लीकेशन है उसी को सिर्फ यूज़ करना है। अगर आपके phone में छः आठ जी बी रैम है, चार जी बी भी है, तो आप जो भी चाहे एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा। चलिए दोस्तों अगले टिप्स के बारे में बात करते हैं। आपका phone जब भी हीट होता है तो आपका phone का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा ड्रॉप करता है। इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान देना है कि आपका phone ज़्यादा हीट ना हो। हीट तब होता है जब आप आपके phone के ऊपर ज़्यादा लोड पैदा करते हैं, आपका phone चार्ज में लगा हुआ है और आप उसके अंदर गेम खेल रहे हैं, आप बहुत सारा अलग अलग एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, तो उस वक्त आपका phone ज़्यादा हीट होगा। या फिर आप बहुत ज़्यादा मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, बहुत देर तक गेम खेल रहे हैं, तो उस वक्त भी आपका phone हीट हो सकता है। तो इसलिए आपको हमेशा इस चीज़ को ध्यान देना है कि आपका phone ज़्यादा हीट ना हो पाए। जब भी आपका phone थोड़ा बहुत भी गर्म होता है तो आप आपके phone से मोबाइल डेटा को ऑफ कर सकते हैं कुछ देर के लिए, और जो एप्लीकेशन है आप जो यूज़ कर रहे थे उसको आप क्लोज कर सकते हैं। कुछ देर रख देंगे तो phone नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाएगा, उसके बाद आप फिर से यूज़ कर सकते हैं। या फिर आप चाहे तो phone को एक बार रिस्टार्ट कर सकते हैं, तो भी आपका phone का जो हीट है वो कम हो जाएगा। अब अगर आप एक हैवी कवर यूज़ करते हैं उसके कारण भी आपका phone गर्म होता है, क्योंकि नॉर्मली जो phone से जो हीट रिलीज होता है वो आपका बाहर नहीं जा पाता है, वो कवर की वजह से उसी के अंदर रह जाता है। इसके कारण भी आपका phone का जो परफॉर्मेंस है वो भी लैग करता है। तो जब भी आप मोबाइल को चार्ज देते हैं या फिर आप बहुत देर तक गेम वगैरह खेलते हैं तो उस वक्त आप आपकी कवर को खोल के ये सब चीज़ कर सकते हैं, तो आपका phone कम हीट होगा और जितना कम हीट होगा आपका phone का परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा बेटर होगा। मैं बहुत सारे यूजर को देखता हूँ जो कि phone के होम स्क्रीन में बहुत ज़्यादा विजेट का यूज़ करते हैं, इसके अलावा लाइव वॉलपेपर का भी यूज़ करते हैं और बहुत सारे अलग अलग तरह का थीम्स को भी यूज़ करते हैं कस्टमाइजेशन करने के लिए। बहुत सारा होम स्क्रीन भी रखते हैं और उसके अंदर अलग अलग सा एप्लीकेशन रखते हैं। तो जितना ज़्यादा आप ये सब करेंगे तो आपका phone का जो बैटरी है वो भी कंज्यूम होगा और साथ में आपका परफॉर्मेंस भी डाउन होगा। तो ये सब चीज़ को आपको जितना हो सके उतना कम करना है और जितना मिनिमल सा आप यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा आपका phone का जो परफॉर्मेंस है वो और भी ज़्यादा बेटर हो जाएगा। और दोस्तों लास्ट में ये सारा चीज़ करने के बावजूद अगर आपका phone का problem सॉल्व नहीं होता है, फिर भी आपका phone hang होता है, लैग होता है, जो कि नॉर्मली नहीं होगा, problem सॉल्व हो जाएगा, फिर भी अगर नहीं होता है तो आप लास्ट में रिस्टोर फैक्ट्री सेटिंग्स यानी कि रीसेट कर सकते हैं आपके phone को। अगर आप आपके phone को रीसेट करेंगे तो आपका phone एक फ्रेश स्टार्ट लेगा। तो एक चीज़ ध्यान देना है कि जब भी आप रीसेट करते हैं तो आपका phone का जो इंटरनल स्टोरेज है, जो मैसेजेस है, जो कॉन्टैक्ट्स है, सब कुछ लॉस्ट हो जाएगा। जो आपका फोटोज वीडियोज है वो सब कुछ चला जाएगा। तो इसलिए आपको हमेशा से पहले बैकअप लेना है, बैकअप लेने के बाद ही आपको रीसेट करना है। आप कॉन्टैक्ट का, मैसेजेस का, आप फोटोज वीडियोज का बैकअप ले लीजिए, उसके बाद आपके phone को एक बार रीसेट कर दीजिए तो आपका phone बहुत ही स्मूथली रन करेगा और आप phone को फिर से लंबे समय तक आप नॉर्मली यूज कर पाएंगे, आपको कोई भी problem नहीं होगा। और दोस्तों एक चीज़ मैं हमेशा नोटिस करता हूँ, स्पेशली लड़कियों का मोबाइल बहुत ज़्यादा अनऑर्गेनाइज तरह से रहता है, पता नहीं ऐसा वो लोग क्यों करते हैं, मुझे कचरे के जैसा लगता है और बहुत ज़्यादा hang भी करता है इसी कारण से। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपका मोबाइल आपके घर के जैसा है, आप जितना से सुंदर से सजा के रखेंगे, जितना ऑर्गेनाइज तरह से रखेंगे, जितना मिनिमल सा रखेंगे, उतना ही आपका phone बेटर होगा, उतना ही आपका phone स्मूथली परफॉर्मेंस करेगा। सो इसलिए आपको हमेशा ये सारा चीज़ों का ध्यान देना है, जो भी पॉइंट्स के बारे में मैंने बताया, तो आपका phone डेफिनेटली बहुत ही अच्छे से आप यूज़ कर पाएंगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर कोई भी आपका सवाल या सुझाव है तो आप डेफिनेटली नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको सब्सक्राइब बटन मिल जाएगा, क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कर देगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।